दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने बीते दिन कांगड़ा में जनसभा के दौरान कांग्रेस और भाजपा पर जमकर निशाना साधा था और कांग्रेस भाजपा पर प्रदेश को लूटने के आरोप लगाए थे। वहीं उनके आरोपों पर कांग्रेस प्रवक्ता नरेश चौहान ने उन्हें भाषा पर संयम और हिमाचल के इतिहास की जानकारी लेने की नसीहत दी है। नरेश चौहान ने कहा कि आम आदमी पार्टी की दिल्ली में और पंजाब में सरकार बनी है और अब हिमाचल में चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने बीस दिनों में दूसरी बार हिमाचल का दौरा किया है। वे हिमाचल आए, पार्टी का विस्तार करें, लेकिन गलत बयानबाजी और हिमाचल के लोगों को गुमराह करने का प्रयास न करें। उन्होंने कहा कि केजरीवाल ने कांग्रेस पर तीस सालों तक लूटने के आरोप लगाए थे। केजरीवाल बताएँ, हिमाचल गरीब राज्य था तो लूटने के बाद इतना विकास कैसे हुआ है और ये कैसा मॉडल है जो लूटने के बाद भी विकास हो रहा है। प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री डॉक्टर वाई एस परमार को हिमाचल निर्माता के रूप में जाना जाता है। उन्होंने प्रदेश में सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य के क्षेत्र में अभूतपूर्व विकास किए हैं और हिमाचल विकास के पथ पर अग्रसर है तो इसमें डॉक्टर वाई एस परमार का बहुत बड़ा योगदान रहा है। उन्होंने कहा कि केजरीवाल को हिमाचल के इतिहास के बारे में ज्ञान नहीं है। पहले वे हिमाचल के इतिहास के बारे में जानकारी लें, उसके बाद बयानबाजी करें। केजरीवाल ओछी राजनीति करते हैं और यहाँ भी वैसी ही राजनीति करना चाह रहे हैं जो कि यहाँ पर चलने वाली नहीं है। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकारों ने ईमानदारी के साथ प्रदेश का विकास किया है और इसे विकास में वीरभद्र सिंह, रामलाल ठाकुर का बहुत बड़ा योगदान रहा है।
मुझे लगता है केजरीवाल जी, जिनकी दिल्ली में सरकार है और पंजाब में सरकार बनी, पिछले 10-15 दिनों में उनका दूसरा दौरा हिमाचल प्रदेश का है। वो हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनका स्वागत है, वो करें। नेता ढूंढें, संगठन बनाएँ, लोगों के बीच जाएँ, लेकिन गलत बयानबाजी करके आप हिमाचल प्रदेश के लोगों को गुमराह कर सकते हैं, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। खासतौर पे जिस तरह केजरीवाल जी ने कहा कि 30 साल तक कांग्रेस पार्टी का राज हिमाचल प्रदेश में रहा और इन सरकारों ने प्रदेश को लूटा है, तो मेरा उनसे सवाल है, दो सवाल इसमें उठते हैं। पहला सवाल है कि अगर हिमाचल प्रदेश एक गरीब छोटा पहाड़ी राज्य बना, अगर लूटने के बाद वो इतना सुंदर हो सकता है, इतना विकास कर सकता है, तो ये कौन सा मॉडल है कि लूटने के बाद भी विकास होता है? एक तो ये बताएँ केजरीवाल साहब, ये कौन सी भाषा है? दूसरी बात, हमारे कांग्रेस ने जो पहले मुख्यमंत्री थे हिमाचल प्रदेश के, डॉक्टर वाई एस परमार, जिनको हम आप पूरा देश और पूरा प्रदेश जानता है हिमाचल निर्माता के रूप में, उनको आज भी याद करते हैं लोग। तो उसका कोई कारण था, उनका एक सोच थी, विजन थी प्रदेश के लोगों के प्रति। ये पहाड़ी राज्य था, गरीब लोग थे, विकास था नहीं, सड़कें नहीं थी, स्कूल नहीं थे, लोगों के पास खाने पीने के लिए नहीं था। आज अगर एप्पल इंडस्ट्री है, जिस तरह भी आगे बढ़ा, उसके पीछे डॉक्टर वाई एस परमार की बहुत बड़ी सोच थी और उस सोच को उन्होंने तकरीबन सत्रह साल तक मुख्यमंत्री रहे प्रदेश के और प्रदेश को एक मुकाम पे पहुंचाने में उनका बड़ा सहयोग रहा और उसी कारण उनको लोग हिमाचल प्रदेश के निर्माता के रूप में याद करते हैं। तो मुझे लगता है केजरीवाल साहब को हिमाचल प्रदेश का इतिहास अच्छी तरह समझना चाहिए। आपको हिमाचल के इतिहास की ज्ञान नहीं है। आप एक शोशाबाजी जो पॉलिटिक्स करते हो वही यहाँ करना चाह रहे हो, जो हिमाचल प्रदेश में आगे बढ़ने वाली नहीं है। आपका ये मॉडल जो आप बेचना चाहते हो कि मैं राजनीति नहीं जानता हूँ, तो भैया आप छोड़िए, नहीं जानते फिर आए काहे के लिए यहाँ? ये ज़रूर है कि आपके नेता नहीं मिल रहे हैं, चेहरे नहीं मिल रहे हैं, आप बड़ा प्रयास कर रहे हैं, आपने और भी बहुत प्रयास किए, आपने उत्तराखंड में प्रयास किया, गोवा में प्रयास किया, यूपी के अंदर प्रयास किया, आपको सफलता नहीं मिली। पंजाब में आपको सफलता मिली, वहाँ कुछ अलग कारण थे। हिमाचल प्रदेश के राजनीतिक कारण अलग हैं, हर राज्यों की अपनी अपनी परिस्थितियाँ होती हैं। मैं समझता हूँ इनको एक बड़ा लंबा सफ़र तय करना पड़ेगा। इस तरह की बयानबाजी से अगर ये सोचते हैं कि उनका दल यहाँ आगे बढ़ेगा, मैं नहीं समझता कि ये ऐसी कोई यात्रा इनको यहाँ आसान मिलेगी। बयानबाजी के मास्टर है, है कुछ नहीं है। दिल्ली की हालात क्या है, जब सेकंड वेव आई कोरोना की, जो दिल्ली ने खोया और दिल्ली वालों ने अपने जन खोए, वो देखने वाला था, वो बहुत पीड़ादायक था। पूरे देश के लोग भी जिस तरह देख रहे थे, बहुत पीड़ा हो रही थी। ये लोग बयानबाजी के मास्टर हैं। एक मॉडल बनाते हैं कि मीडिया के ज़रिए उसको बेचना चाहते हैं कि जी हमने स्कूल अच्छे कर दिए। देखिए, सात साल में माननीय प्रधानमंत्री जी ने बहुत बारी अपने मन की बात कही और लोगों ने उनको सुना भी। लेकिन आप कब समझेंगे कि आप एक तरफा ही बात करते हो, अपने मन की बात करते हो? देश की जनता, उनका मन आज क्या कहता है, कभी एक बार ऐसा समय भी तो दे दो कि जनता के मन की बात भी सुन लो। आपने सात साल में सैकड़ों बार ये मन की बात कही, आप जनता देश की क्या चाहती है, उनके मन की बात सुनने का समय आ गया है। मुझे लगता है मोदी जी से मैं दरख्वास्त करूंगा कि लोगों की बात को सुने, कि सबसे पहले आप महंगाई पे बताएं कि आपकी सरकार देश की जनता को किस प्रकार राहत देने वाली। महंगाई का जो आलम है, हर दिन हर चीज़ में महंगाई है। आज ऐसी परिस्थितियां बन गई है देश की जनता के सामने कि अपना घर चलाना, जीवन चलाना दुर्बल हो गया। खाने पीने की चीज़ों की महंगाई की बात करें, आटा, तेल, चावल, चीनी, दालें, कौन सी ऐसी वस्तु है जो आज जिसमें महंगाई की मार नहीं पड़ी? अगर आप कोई भी बात करें, बच्चों के स्कूल जाना है, पढ़ाई की है, स्टेशनरी की है, किताबों की है, आपको सफ़र करना है वो महंगा, आपको हर दिन हर चीज़ में महंगाई की मार है। आप डीजल पेट्रोल की बात करते हैं, आप कुकिंग गैस की, सीएनजी, पीएनजी में बहुत बड़ी लाइन है। आज एक भी चीज़ ऐसी नहीं है जो जनता को महंगाई की मार ना झेलनी पड़े। अगर किसी ने अपना आशियाना बनाना है, छोटा घर बनाना है, तो आप सीमेंट है, ईंट है, बज्जी है, रेता है, कोई ऐसी चीज़ नहीं जो महंगाई की मार नहीं झेले। तो प्रधानमंत्री जी को चाहिए कि आज देश की जनता को ये बताएं कि ये सरकार किस तरह देश की जनता को महंगाई की मार से बचाने वाली है, कौन सा ऐसा मॉडल है, कौन सी ऐसी योजना इनकी सरकार के पास है कि लोग अपना जीवन तो आगे बढ़ा सकें। तो ये सबसे बड़ी परेशानी आज महंगाई की और बेरोजगारी की देश के सामने सबसे बड़ी समस्या है।